Hello guys Anirban bird house में आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो टॉपिक है ना दोस्तों, वो बहुत ही, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो क्या है वो वो मैं बताता हूँ। बहुत जन के घर में डॉग या कैट रहता है दोस्तों। मतलब मैं पेट डॉग या कैट की बात कर रहा हूँ। तो वो रहता है तो मतलब वो तो काटता ही दोस्तों मतलब बाइट तो करेगा ही। डॉग या कैट अगर आपके घर में रहे तो आपको बाइट करेगा ज़रूरी, ये भी बाइट करते हैं, आपको पता ही है, ठीक है? तो बाइट करने पर आपको क्या करना चाहिए, इस टॉपिक में आज की जो वीडियो है हमारा, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो गाइस, किसी भी पालतू मतलब पेट डॉग या कैट को, कैट की जो बाइट है वो कॉमन है, जिसके घर में कैट या डॉग रहेगा वो बाइट जरूर करेगा। तो क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको जो है, जिधर आपको बाइट, जिधर आपको बाइट करे उधर उसको आपको ध्यान से देखना है। अगर उसमें से खून ना निकल रही है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर खून निकले तो बताता हूँ मैं, अगर खून नहीं निकले तो क्या करना पड़ेगा। मतलब आपकी जो है जिधर बाइट करेंगी डॉग या कैट, उधर अगर खून नहीं निकलेगी तब क्या करना होगा मैं बताता हूँ। अगर खून नहीं निकलेगी तब पहले उस जगह पर, जिस जगह पर बाइट किए है डॉग या कैट, आपके पास जो कुछ भी हो सकता है पालतू, ठीक है, तो अगर खून नहीं निकलेगी और अगर वो काटे, ठीक है, माने ठीक है, समझ रहे हो ना, तो उधर क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपका जो सोप होते हैं आप क्या यूज़ करना, लाइट बॉय यूज़ करना, ठीक है, लाइट बॉय यूज़ करना, उधर जो है अच्छी तरीके से धो लेना, ठीक है गाइस, अच्छी तरीके से जिधर आपको बाइट किया है उधर धो लेना। फिर आपको क्या करना, जिधर बाइट करना है उधर जो आपको डेटॉल मिलता है वो लगा लेना, ठीक है। अगर आपका खून नहीं आए तो ठीक है डेटॉल लगा लेना, अच्छे तरीके से साबुन लगा के उधर उस जगह पर साफ कर लेना, फिर डेटॉल लगा लेना, ठीक है। और आपको ये ध्यान में रहनी चाहिए कि डॉग की पूरी की पूरी वैक्सीनेशन कंप्लीट होना चाहिए। ये डेजी है हमारा, आपको पता है पालतू डॉग, तो इसका वैक्सीनेशन पूरी कंप्लीट है। ये का, काटता है, मुझे भी बहुत बार काटा है, बट इसके कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि वैक्सीन है। और आप जो मैं बोल रहा हूँ प्लीज़ वो फॉलो करना। बहुत जन फॉलो नहीं करते, काटते ऐसे रख देते, नहीं इन्फेक्शन हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है, मैं बता दे रहा हूँ, इन्फेक्शन हो सकता है। और ये जब खून नहीं निकलेगी तब ये तरीका यूज़ करना। आ, और जो खून निकलेगी, अब मैं बता रहा हूँ, अगर आपकी डॉग या कैट आपको बाइट करके खून निकल दे तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो खून निकालने के बाद आपको जो है मैं जो बोला जल्दी से जल्दी साबुन से उस जगह को धो लेना, ठीक है।
प्रोसेस एक ही है बट इसमें एक चीज़ मैं ऐड कर रहा हूँ, वो सुनो, ठीक है? तो साबुन से जो ये जिधर खून निकला है, उधर अच्छे तरीके से धो लेना, फिर उधर थोड़ा सा डेटॉल भी लगा देना। फिर 24 घंटे के अंदर अंदर आपको एक टेट बैग लेना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि अगर आपको खून निकाल दे डॉग या कैट, मैं पालतू के बात कर रहा हूँ ना स्ट्रीट डॉग, ठीक है, पालतू डॉग की बात कर रहा हूँ, अगर खून निकाल दे फिर जितना भी हो वैक्सीन उसका कंप्लीट हो चाहे ना हो, बट आपको खून अगर निकाल दे तो आपको टेट बैग जरूर लेना है 24 घंटे के अंदर अंदर, ठीक है। तो मैं जैसे बोला, ठीक है, और वैसे कोई डर नहीं दोस्तों, टेट बैग किस लिए लेना है ताकि आपका इन्फेक्शन ना हो, डर की कोई बात नहीं दोस्तों। डॉग और कैट जो है काटते रहते हैं, बस मैं जो जो बोला है वो आपको करना है। बहुत जन क्या करते हैं कि कुछ भी नहीं करते, नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, इन्फेक्शन हो सकता है दोस्तों। मैं जो जो बोला वो प्लीज़ करना, ठीक है दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ इसको लाइक करना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.